अर्णव गौस्वामी को आज सुप्रीम कोर्ट से अग्रिम जमानत मिल गई है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अर्णव गोस्वामी ने पहले हाई कोर्ट में अर्जी लगाई थी अग्रिम जमानत की, लेकिन वहां पर हाई कोर्ट ने अग्रिम जमानत देने से मना कर दिया और कहा कि आप नीचे की अदालत में पहले जाइए, पहले वहां पर आप जो है अपना अग्रिम जमानत लगाइए, वहां पर जज को जो है चार दिन के अंदर में अपना फैसला सुनाना होगा। लेकिन अर्णव गोस्वामी नीचे की अदालत में नहीं गए, वो सीधे आए सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के फैसले को जो है चुनौती दी, चैलेंज की और वहां पर जो है अपना अग्रिम जमानत की याचिका लगाई। लेकिन आप सभी को बता दूं कि आज उनको अग्रिम जमानत के ऊपर जो है सुनवाई हुई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने उनको आज अग्रिम जमानत दे दी है। लेकिन उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर्स में बातें कही है वो बेहद ही चौंका देने वाली है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से आज सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेज ने कहा है वो कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ही अलग है। और जिस केस में पुलिस ने अर्णव गोस्वामी को गिरफ्तार किया था उस केस के बारे में जो आज सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है उसमें सिर्फ एक लाइन है, बाकी बात उस पूरे जजमेंट में उस केस का कहीं पर जिक्र भी नहीं है, जो कि अपने आप में दर्शाता है कि जो आज सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है उसके पीछे क्या-क्या कारण हो सकते हैं और क्यों आज जो है उनको सुप्रीम कोर्ट ने बेल दे दी है, वो भी इतने जल्दी, महज कुछ ही घंटे की सुनवाई के बाद। दो जजेस के बेंच ने आज इस केस पर सुनवाई की और अपना फैसला सुनाया है। और आप सभी को बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है, खास करके जो एक जज चंद्र मुंड वहां पर थे, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि मैं रिपब्लिक टीवी को नहीं देखता हूं, लेकिन राज्य सरकार जो भावना के खिलाफ यानी कि किसी के खिलाफ टारगेट करके अपने विचारधारा उनसे नहीं मिलती है तो किसी को लक्षित करके जो कार्रवाई कर रही है उसके बीच में अगर कोर्ट ने हस्तक्षेप नहीं किया तो बहुत ही गलत होगा। इसीलिए इस मामले में कोर्ट को जो है दखल देनी चाहिए। और जिस तरीके से राज्य सरकार यानी कि महाराष्ट्र सरकार कुदृष्टि से किसी पर जो है अपना गलत नज़र बना करके या जो कि उनके खिलाफ बोल रहे हैं उनके ऊपर जो कार्रवाई कर रहे हैं वो सरासर गलत है। और कहीं ना कहीं जो महाराष्ट्र की सरकार है उसी के ऊपर जो है सुप्रीम कोर्ट ने आज सवाल खड़ा कर दिया। लेकिन जो ये केस जिसको आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप है उस सब को दरकिनार कर दिया गया और सुप्रीम कोर्ट ने इस मुद्दे पर सिर्फ एक ही लाइन कही, वो ये थी कि अगर किसी को पैसे नहीं दिया जाता है तो क्या ये आत्महत्या के कारण हो सकते हैं। तो आज सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ही सवाल खड़ा हो गया है। और अभी तक सुप्रीम कोर्ट हो या फिर देश के बाकी कोई भी कोर्ट हो जो कि इस तरीके के मामले में फैसला सुनाए हैं, तो क्या वो सारे फैसले गलत है जितने सजाई अभी काट रहे हैं ऐसे मामले में क्या वो सभी को जो है फौरन रिहा कर देना चाहिए? ये सवाल अपने आप में एक जो है अब खड़ा हो गया है। वहीं दूसरी बात वहाँ पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही महत्वपूर्ण कही है, जिसको सभी के लिए जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये दो जजों की बेंच थी और इसमें जो एक जज थे उनका जो है नाता बहुत ही खास है। और आप सभी को बता दूं कि जो ये जस्टिस चंद्र मुंडे थे, ये वही जज है जो कि राम मंदिर वाला जो फैसला आया था उसमें तीसरे नंबर की ये जज थे, इनकी तीसरी वरीयता थी उसमें, और वही जज जो है इस मामले में भी सुन रहे हैं। दो जजेस की जो बेंच है उसमें एक वो भी जज है और उनका नाता बीजेपी से साफ साफ रूप में देखा जा रहा है और कहीं ना कहीं बीजेपी से वो जुड़े हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से राम मंदिर पर फैसला दिया उन्होंने और आज जिस तरीके से इस केस की सुनवाई करते हुए ना ही तो उन्होंने पुलिस के एक्शन के ऊपर में कोई बात की है अपने जजमेंट में, ना ही तो पुलिस ने जिस तरीके से अरेस्ट किया या फिर जिस तरीके से केस को आगे बढ़ाया उसके बारे में कुछ नहीं कहा गया है। सीधे सीधे महाराष्ट्र सरकार को टारगेट किया गया है, महाराष्ट्र सरकार को जो है सीधे सीधे बातें कही गई है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल स्पष्ट हो रही है कि किस तरीके से केंद्र सरकार के दबाव में आज जस्टिस मुंडे ने इस केस की फैसला सुनाया है और कहीं ना कहीं जिसके बाद अब से उन जज के खिलाफ जो है लगातार ट्विटर पर और सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी चल रही है और उनको बिकाऊ जज भी कहा जा रहा है। तो कहीं ना कहीं अर्णव गोस्वामी को आज राहत जरूर मिली है, उनको अग्रिम जमानत जरूर मिल गई है। साथ ही साथ उनके अलावा जो दो आरोपी और थे इस केस में उनको भी जमानत मिल गई है पचास पचास हज़ार रुपये की धरोटी पर। लेकिन निश्चित रूप से पर मुंबई पुलिस महाराष्ट्र सरकार आगे कार्रवाई करेगी और जो उनको इस केस में आगे करना होगा इन्वेस्टिगेशन के तौर पर उसको आगे ले जाएगी। लेकिन आज अर्णव गोस्वामी को राहत मिली है और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले पर फैसला सुनाया है वो कहीं ना कहीं सीधे सीधे लग रहा है कि केंद्र सरकार के दबाव में किया गया है। और जिन जजेस का एक पैनल था इसमें जो एक जज थे चंद्रमुंड, उनका सीधे सीधे बीजेपी से नाता है, क्योंकि आज जिस तरीके से इस पूरे केस पर ही कोई चर्चा नहीं हुई है, सीधे सीधे महाराष्ट्र सरकार को सुनाया गया है और सीधे उनको बेल दे दिया गया है। ये सभी जो है खुद ब खुद सवाल खड़े कर रहे हैं। तो पहले राम मंदिर और अर्णव गोस्वामी दोनों मामले की जो सज़ा के बारे में इन्होंने जो फैसला लिया है उस पर कहीं ना कहीं अब उन जस्टिस के ऊपर भी सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। तो इस केस के बारे में आप क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि अर्णव गोस्वामी को इस तरीके से बेल मिलना चाहिए था? क्योंकि अगर आप लोग इस केस को देखें तो अर्णव गोस्वामी ने क्या किया, जब मुंबई हाईकोर्ट ने कहा कि आप नीचे जाइए, नीचे की अदालत में जाइए, तो अर्णव गोस्वामी वहाँ नहीं गए, सीधे सुप्रीम कोर्ट आ गए। यानी कि ये भी कहीं ना कहीं अपने आप में अंदेशा करता है कि आखिर वो अदालत के आदेश का अवहेलना करके सीधे नीचे ना जाकर के ऊपर क्यों आ गए। तो ये भी एक अपने आप में प्रश्न है। और आज जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने बम्बई हाई कोर्ट पर भी टिप्पणी की है और कहा है कि बम्बई हाई कोर्ट जो है बहुत सारे मामलों में जो जमानत नहीं दे रही है उससे कहीं ना कहीं अब एक सवाल खड़ा होता है, लोगों की जो निजी व्यक्तित्व की जो उनको आज़ादी है उस पर कहीं ना कहीं अब सवाल उठ रहा है। तो आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया वो बिल्कुल समझ से परे है और कहीं ना कहीं एक तरफा फैसला सुनाया गया है। तो इसमें आगे महाराष्ट्र सरकार का क्या एक्शन होता है हम ज़रूर बताएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मिलेंगे बहुत जल्द नए अपडेट के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।